असलाव अलेकुम दोस्तों तो आज मैं आपको पताऊंगा शड के स्लीव की कतिंग शड की अस्तीम कैसे काटते हैं तो दोस्तों हमने और भी वीडियो डाली थी सद्री की कतिंग की पैंड की कतिंग की और भी बासी कतिंग की डाली थी वीडियो अजिए चैनल को सब्क्राइब करें मेरे को लाइक करें दिए जिससे मैंने आने वेली वीडियो आपके ननाटिफिकेशन पर स्भषती है बाघ pie नाष्व टो 13 in हमारा काम क्या है सबसे पहले हम यह एक कि यह निशान लगा लेते हैं अब दोस्तों आपको कफ कितना रखना है सबसे पहले हम यह यह दबाव छोड़ के निशान शोड़ के एक कई निशान लगा लेता है जो अब दोस्तों इंची टेप को ऐसे ऊपर रख कि कि इस निशान पे चार्फ पर इक निशान हो अब दोस्तों चेश्ट है मेरा 36 है कि तो हम एस्तीन है पाणीश कम कर लेते हैं नोसे चौथाई से पॉनिच कम पे ये निशान लगा लेते हैं और यहां से स्कॉयर रखे ऐसे मिला लेते हैं दोस्तों कब है मेरा सवन नौ सवन नौ से एक इंच बढ़ा के सवन नौ का आधा हुआ तो एक इंच बढ़ा के साड़े पांच पॉने च्छे पे ये एक निशान लगा लेते हैं अब दोस्तों इसको ऐसे इस कोई लगके इसको ये सीधा कर लेते हैं अब दोस्तों यहां से इसकी आर्मोल की गुलाई लगाते हैं निशान ये हलका सा यहां पे होने के बार हलका सा इसे लगब यहीं पे अब किस निशान से जो हमने पॉन इच कम लगाए था चौथा इसे नौत सवाट पे जो निशान लगाए था उसको यहां से मिला लेते हैं शेप शेप अगा रखना हो अस्तीन में तो शेप हलका सा देते हुए मिला लीजे अगर जूस पहनने वाला है तो आप सीधी लाई में खीज सकते हैं हम थोगा सा यह शेप हमने किया दोस्ति यहां पास थोड़ा सब्सक्राइब लगते हैं क्योंकि यह मारी प्लेट जब पढ़े है स्कीन की डाट पढ़ेगी पलेट पढ़ेगी तो वह बराबर लें यह यह लगा लिए हमने निशान अब यह कटिंग यह हो जाएगी और जितना आपको पाफ इंच यह काट लेतें दोस्तों आई है कि कटी कर लेतें दोस्तों अब जितना भी आपको दबाव रखना हो उससा आप से आप इंच हमने रखा है यह यह काट लेता है अब इसको यहां पर पाफ इंच रखके इसको कर दोस्तों फिल एक निशान हम यह लगाते हैं यहीं से पॉइंट से शुदू करते हैं यह निशान लगाते हुए यह निशान लगा लेते हैं यहां पर पूटका माल लेते हैं सामने का अर्मोल फोड़ा सा गहरा होता है तो यह निशान लगा लिए हमने इसी पर ऐसे खोल इक इसी पर एक दोस्तों हम निशान पर इसको तो दोस्तों देखिए हमने कितने आसान तरीके से शड़ की कटिंग आपको बता थी आपको समझ भी आई होगी उम्मीद करता हूं दोस्तों यह हो गई तो दोस्तों मेरी शड़ के स्लीप की कटिंग पूरी हुई तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और पेल आइकन को दबा दीजिए जिससे के मेरे आने वाली वीडियो आपके मुबाइल के नौटिफिकेशन में आपको मिलती रहे